लोक तंतर है तो पक्ष और व्यपक्ष दोनों की बात को सुना जाता है एक एतिहासिक घटना होई और एक नई संसद मिली और सौ साल बाद एक एतिहासिक पलता लेकिन इक बॉयकॉट भी चला उसको उसको लेकर क्या आपको लगता है कि जिस तरह की टिपूया क्लिकर नह्या पर विवात खड़ा किया गया ताबूत दिखाया गया भारत के संसत को आरजेडी द्वारा वाट यूवाट यूव तो से उन दाट जिनकी टांक खुद राजनेतिक एक कबर में है वो ताबूत दिखाएंगे तो कहीं न कहीं ये उनकी राजनेतिक शैली का प्रमान देते हैं मुझे ऐसा लगता है कि जब वो देश की संसत का इस प्रकार से अपमान करते हैं तो अपमान मोदी का नहीं है हर उस नागरिक का अपमान है जो देश की संविधान को अपना प्रथम अधिकार समझता है अपना प्रथम जिम्मेदारी समझता है मुझे ये भी लगता है कि जिन लोगों ने चलावा किया कि वो पारलिमेंट का बॉयकॉट करेंगे वो क्या आगामी सेशन में पारलिमेंट में अपने पैर नहीं धरेंगे और जहां तक सिंगोल की बात है तो भारत के इतिहास को जुटलाना ये तो गांधी खांदान की खासियत है हिंदू धर्म पर कटाक्ष करना ये तो गांधी खांदान की खासियत है अगर नहरू जी को जैराम रमेश इस प्रकार की अबद्र टिपनी कर सकता है तो सोनिया जी को सोचना चाहिए कि ससुर साहब की बदनामी करने वाले को वो क्या अभी भी मीडिया का चार्ज देंगी ये तो बहु जाने उनका सुसुराल जाने लेकिन एक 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 बड़ा पॉइंट है सेंगोल को लेकर जब सेंगोल को स्तापित किया गया मंत्रो चारण हुआ उससे पहले सर्व धर्म सभा भी हुई लेकिन उसको एक धर्म विशेश के साथ जोडने का प्रयास हुआ उसको लेकर भी एक पॉलिटिक्स है योर टेक उन दाड़ कि मैं इतना ही कहूंगी आपने सर्व धरंड की प्रार्थनाओं का वहाँ वलेख कि hippy निद्रा जी भी वह पार्दतिpable की बात हुई और जहां तक लीडियर चीब वहिस्ते शेम यह प्राक्टिसिंग हिंदू पार्सी धर्म की एक प्रेयर आज आपके सम्मुख हम लोग पड़ी विनम्रता के साथ श्रद्धा के साथ अर्पित कर रहे हैं धर्म को समाज को भगवान को तो सर्वधर्म संभाव क्या होता है उसका एक चित्र आपने पार्लिम सवाल अक्शली पूछना ही वियरत है क्नून ने शंकराचार्य पर कटाक्ष कर लिया उनसे मैं अपेक्षाय कैसे कर सकते हूं कि वो मेरे समाज का मेरे धर्म का संब्मान करें जिन्हें सट्ता की कुरसी पर बैठ कर हिंदु आतंक वाधी प्रतीत होता है उनसे मां अपने व प्रती कैसे सम्मान अपेक्षित कर सकते हूं जो अपनी करनाटक की जीत को हिंदू धर्म के खिलाफ की जीत बताते हैं उनसे मैं कहां अपेक्षा कर सकती हूं कि वह धर्म के पती आदर का भाव रखें जिन्हों ने राम के अस्तित्व को जुटला दिया जो आज तक एक पग नहीं धरे राम बंदिर के प्रती उनके प्रती मैं यही भावना रख सकती हूं कि ना मेरे समाज का संबान करेंगे ना संबान करेंगे जी लेकिन एक और बड़ा विश्य है पहलवानों को लेकर जो विवाद चल रहा है उन्होंने विसरजन का भी आज प्रयास किया फिर न बहुत बड़ा डेंट है जिस तरह से पहलवान सडकों पे हैं लगातार देखे कानून और आपके सांसत प्यारों के अभी आपके इस कारिक्रम से पहले ही मैं अभी आप से चर्चा करने से पहले एक कारिक्रम में वभीता फोगाट जी के साथ ती जो उसी परिवार की सदस् कोई निर्दई निरलज अथवा ऐसा कोई कानून पर प्रहार करने वाला काम हम कर रहे होते तो बबीता फोगाट मेरे संग बैठी होती जहां तक कानून की बात है सुप्रीम कोर्ट ने स्वयम इस विशे पर अपनी टिपणी कर दी है आपको भाजपा पर विश्वास ना ह करेंगे वरतमान में इस इन्वेस्टिगेशन चल रही है जितना कानून मैंने समझा है इन्वेस्टिगेशन में हस्तक शेप करना कानून की मर्यादा का उलंगं करना है तो क्यों कॉंगर्स पार्टी कि चाहती है कि कानून का उलंगन हो क्यों कॉंग्रेस पार्टी के सरगना और कई नेता ऐसे विशे में नित्रत्यों करते हुए दिखाए दे रहे हैं और उनकी मंशा न्याय संगत न हो राजनीति के प्रती हो यह प्रशन तो निश्चत रूप से वर्तमान में जंता के मध्य म उसके पक्षिक की बात कहती हूँ, वर्तमान में जो investigation चल रहे हैं, उसमें कोई हस्तक शेप ना करें, ताकि judicial process किसी भी रूप में आहत ना हो, ये मेरी अपील रहेगी. क्योंकि आप textile minister भी है और महिला विकास मंत्री भी है, मेरा सवाल बहुत महतपूर है ये, मेरा सवाल बहुत महतपूर है आपसे, क्या आपको लगता है कि खिलारियों की छाती पर, जिस तरह से प्रेंका गांधी ने ट्वीट किया, कि खिलारियों की छाती पर medal हमारे देश की है, लेकिन उस पर बूट रखे जा रहे हैं, क्या आपको लगता नहीं है कि ये पॉलिटिकल इशू भी बन रहा है, और बड़ा पॉलिटिकल विश्य बन रहा है, पॉलिटिकल इशू ही है, इससे कोई मैं दोराय नहीं रखती हूँ, एक सांसत के नाते में इतना ही कहना च सबसे पहली बार पद्मपुरुसकार अगर सामान्य गरीब परिवार की किसी लड़की को मिला, तो वो भारतिय खेल के लिए मिला, उस लड़की का नाम सुधा है, तो जिने इस बात की सुध नहीं थी, कि उनके अपने राजनितिक छेतर में किस प्रकार की बेटियों की प् इश्पक्ष जाच हो, जुडिशल प्रॉसेस में कोई बाधा ना बने और जिस केस में सुधाइम सुप्रीम कोड अपनी टिपणी दे चुके हैं, उस पर सुप्रीम कोड पर जो विश्वास नहीं करते हैं, उस पर मैं कोई टिपणी नहीं कर सकते हैं, आखरी सवाल, जिए अर्विंद केजरिवाल क्योंकि ओडिनेंस आ गया है तो वो भी सब को साथ ने की चलने की बात करते हैं हमिश्य और किस प्रकार का यह याराना है कॉंघी है जवाब दे दे मंताब अन्दौपाध्या ने बंगाल में कई कंउंगरेस के कारичес करताओं के उपर शूषण किया प्रहार किया ऐसा कई कैनेथा स्वैम कहते इस तो जिस DMC का हाथ सना है कॉंग्रेस के कारे करताओं के खून के साथ क्या गांधी खांदान उस T.M.C. के साथ मिलाएगी नितिश जी ने गांधी खांदान को ब्रश्ट कहा क्या गांधी खांदान उनका आलंगन कर पाएगी गांधी खांदान और देश ने लालू जी को ब्रश्ट कहा क्या राहुल कि स्वच राजनीती राहुल जी को इस बात की इजाज़त देती है कि वो लालू जी को क्लीन चिट दे पाएंगे केजरिवाल साहब गांधी खंदान और कॉंग्रेस के कसीदे पड़ते थे एक जमाने में शरत पवार जी को गाली देते थे आज उनका एक नया याराना हो रहा सबको एक कॉमन चीज जोड़ती है वो कॉमन चीज है नरेंद मोदी सब नरेंद मोदी के खिलाफ है उन्हें लगता है कि नरेंद मोदी से निपटने है आपस में बात में निपटने हैं जनता भी देख रही है जनता यह जानती है कि वो एक अकेला सब पे भारी है चलिए ज करने के लिए थांक यू सो मच स्मृति जी